हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है। हम लोग बायोलॉजी को DISCUSS करें। बायोलॉजी में हमारा टॉपिक चल रहा है विटामिन एवं पोषण। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 30 तक ऑलरेडी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आज का जो सेशन है 31 से स्टार्ट करेंगे। लेकिन डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 31 पूछा गया कि निम्नलिखित विटामिन में से कौन शरीर में भंडारित नहीं होता है? वह कौन सा विटामिन है जो शरीर में संचित नहीं होता है? विटामिन सी जल में विलय होता है, यह शीघ्र ही मूत्र के साथ उत्सर्जित होता है और शरीर में संचित नहीं रह सकता, स्टोरेज ये नहीं हो पाता है। यानी विटामिन सी जो है भंडारित नहीं होता है हमारे शरीर में। एक और विटामिन है जो जल में विलय होता है, कमेंट करके बताइएगा। इससे पहले वाले सेशन में बहुत बार हम लोगों ने रिपीट किया है, DISCUSS किया है। 32 है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से खून का थक्का धीरे बनने की बीमारी होती है? किस विटामिन की कमी से खून का थक्का ब्लड क्लोटिंग होने में धीरे बनने की बीमारी होती है, यानी खून का थक्का नहीं बन पाता है? इसका सही जवाब क्या होगा, कमेंट करके बताइए। तो देखिए कुछ लोगों ने इसका सही जवाब भी दिया है, विटामिन के के कमी से शरीर में जो होता है, आ, मतलब कि शरीर में जो खून होता है ये पतला हो जाता है, यानी शरीर में जो खून होता है पतला हो जाने के कारण जब चोट लगता है या शरीर के किसी अंग में मतलब कि घाव हो जाता है या कहीं कट फट जाता है तो लगातार ब्लड निकलते रहता है, यानी ब्लड क्लोटिंग नहीं हो पाता है, थक्का नहीं जम पाता है, वो विटामिन के के कमी के कारण होता है। विटामिन के के कमी से शरीर में खून का थक्का यानी ब्लड क्लोटिंग धीरे बनने की बीमारी होती है। इस विटामिन को रुधिर स्राव रोधी पदार्थ भी कहते हैं। इसके कमी से व्यक्तियों का ऑपरेशन आसानी से नहीं किया जा सकता क्योंकि ब्लड अधिक बह जाने का डर बना रहता है। 33 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त के जमने के लिए जिम्मेदार है? ब्लड क्लोटिंग के लिए जिम्मेदार है। कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने DISCUSS किया है। सही जवाब क्या होगा आप बताइए। कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त के जमने के लिए जिम्मेदार है? तो सही जवाब है विटामिन के, ऑप्शन ए।
चौंतीस नंबर है, रक्त का थक्का बनने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? रक्त का थक्का बनने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो सही जवाब है विटामिन के, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पैंतीस नंबर है, रुधिर स्कंदन में कौन सा विटामिन प्रभावी होता है? रुधिर स्कंदन में कौन सा विटामिन प्रभावी होता है? तो सही जवाब है विटामिन के, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद 36 नंबर प्रश्न है, विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होता है वह है। विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होता है वह है विटामिन के, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रति स्कंदन विषों के, अ, अगर बात करें तो प्रति स्कंदन विषों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? वह कौन सा विटामिन है जो प्रति स्कंदन विषों के प्रति विष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो सही जवाब हो जाएगा विटामिन के, डी ऑप्शन। प्रति स्कंदक विषों के प्रति विष प्रतिकारक या एंटीडोट के रूप में विटामिन के का प्रयोग किया जाता है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अड़तीस नंबर है, निम्नलिखित में से क्या आंत के जीवाणुओं के द्वारा संश्लेषित होता है? निम्नलिखित में से क्या आंत के जीवाणुओं के द्वारा संश्लेषित होता है? याद रखिएगा, सही जवाब हो जाएगा इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए और ऑप्शन सी, यानी विटामिन बी बारह और विटामिन के। मनुष्य की आंत के जीवाणुओं के द्वारा विटामिन बी बारह और विटामिन के दोनों का संश्लेषण किया जाता है, तो ए और सी ऑप्शन दोनों सही जवाब है। थर्टी नाइन है, विटामिन डी का स्रोत क्या है? विटामिन डी का स्रोत क्या है? विटामिन डी का जो महत्वपूर्ण स्रोत है वह है सूर्य की प्रकाश, सूर्य की किरणें। विटामिन डी का स्रोत सूर्य की किरणें यानी सन रेज है। वास्तव में सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण हमारी त्वचा कोशिकाओं के द्वारा किया जाता है, जो कि यहां से निर्मित होकर रुधिर में मुक्त हो जाता है। इसके अलावा मक्खन, यकृत, अंडों की जर्दी, वृक्क इत्यादि से भी यह मिलता है। विटामिन डी के कमी से बच्चों में, बच्चों में रिकेटस तथा वयस्कों में ऑस्टियोमैलेशिया नामक बीमारी हो जाती है। कैल्शियम और विटामिन डी की संयुक्त रूप से कमी होने पर वयस्कों में ऑस्टियोपोरोसिस नामक रोग हो जाता है।
चालीस नंबर है, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन डी। काफी महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है। 41 निम्न में से कौन सा एक विटामिन सूर्य की प्रकाश के उपस्थिति में जो है त्वचा में बनता है? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में त्वचा में जो विटामिन बनता है उस विटामिन का नाम क्या है? कमेंट कीजिए। पांच सेकंड का टाइम है, वीडियो को पॉज कर लें, कमेंट कर लें, तब आगे बढ़ेंगे। तो देखते हैं कितने लोग कमेंट करते हैं। बहुत ही आसान से सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है, तो कमेंट करके बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन डी। बयालीस नंबर है, विटामिन डी की अल्पता से कौन सा रोग होता है? विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है बताइए। विटामिन डी की अल्पता से या कमी से जो रोग होता है उसका नाम क्या है? विटामिन डी की कमी से जो रोग होता है, एक है रिकेटस, दूसरा है ऑस्टियोपोरोसिस। रिकेटस और ऑस्टियोपोरोसिस विटामिन डी के अल्पता से होता है। ए और सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। 43 है, विटामिन डी में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? विटामिन डी में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? तो इसका सही जवाब है calciferol, B option. Vitamin D का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है, ठीक है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है और विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। 44 है, निम्नलिखित में से किस विटामिन को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं? किस विटामिन को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं? सही जवाब है विटामिन डी टू को, डी टू याद रखिएगा। ये अगर बात करें तो विटामिन डी टू को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं, जबकि विटामिन डी थ्री कोलो कोलेकैल्सीफेरॉल कहलाता है। Vitamin D two vitamin D का वह प्रकार है जो मुख्यतः भोजन और आहार अनुपूरक के रूप में मनुष्यों को प्राप्त होता है। मुख्य रूप से भोजन में यह मक्खन, मशरूम, दूध, पनीर, मांस, अंडों की जर्दी, मछली के तेल आदि में मिलता है। इसकी कमी से बच्चों में सूखा रोग या रिकेटस नामक रोग हो जाता है। 45 है, आ, कोलो सॉरी कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम है, सामान्य नाम क्या है? तो विटामिन डी। विटामिन डी याद रखिएगा। कोलेकैल्सिफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम विटामिन डी है। जंतुओं में दो सक्रिय विटामिन डी होते हैं, कोलेकैल्सिफेरॉल तथा अर्गोकैल्सिफेरॉल। अर्गोकैल्सिफेरॉल का संश्लेषण स्वयं जंतु शरीर में होता है, किंतु इसकी प्रक्रिया जटिल होती है। सूर्य के प्रकाश की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से अर्गोस्टेरॉल नामक पदार्थ से ईस्ट कोशिकाएं अर्गोकैल्सिफेरॉल का संश्लेषण करती हैं। 46 है, निम्नलिखित में से किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? वह कौन सा विटामिन है जिसको हार्मोन माना जाता है? तो देखिए सही जवाब है विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है, तो डी ऑप्शन भी सही जवाब है। विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है, इसके सर्जन में कैल्सीफेरॉल पाया जाता है। जंतुओं में दो सक्रिय विटामिन डी होते हैं, एक होता है कोलेकैल्सिफेरॉल तथा दूसरा होता है अर्गोकैल्सिफेरॉल। कोलेकैल्सिफेरॉल का संश्लेषण स्वयं जंतु शरीर में होता है, किंतु इसकी प्रक्रिया जो होती है जटिल होती है। अर्गोकैल्सिफेरॉल का संश्लेषण सूर्य की प्रकाश सूर्य की सूर्य प्रकाश की पराबैंगनी किरणों के प्रभाव से अर्गो अर्गोस्टेरॉल नामक पदार्थ से ईस्ट कोशिकाएं जो है करती हैं। 47 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही जवाब है विटामिन के का संबंध बंध्यापन से दिया गया है, सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, विटामिन के की कमी से रक्त के थक्का बनने में समस्या होती है, जबकि अन्य समस्त विकल्प सही सुमेलित हैं। 48 है, रतौंधी निम्नलिखित में से किसके कमी के कारण होती है? रतौंधी निम्नलिखित में किसके कमी के कारण होती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन, बताइए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया, याद रखिएगा। और खट्टे फलों में यानी नींबू, संतरा, आंवला इत्यादि में विटामिन सी की प्रचुरता होती है, काफी मात्रा में पाई जाती है। मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है किसमें? मानव शरीर में विटामिन ए किसमें संचित रहता है? याद रखिएगा यकृत में। विटामिन ए स्टोरेज कहां पर रहता है? यकृत में। मानव मानव शरीर में यकृत में विटामिन ए की काफी मात्रा जो है संचित रहती है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, जिसकी कमी से शरीर में रतौंधी हो जाती है। यह विटामिन सामान्य दृष्टि के लिए आवश्यक होती है। इस विटामिन को संक्रमण रोधी विटामिन भी कहते हैं। इसके प्रमुख स्रोत दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, गाजर इत्यादि है। फिफ्टी नंबर है, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है।
तो इसका सही जवाब है यकृत में, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब। 51 निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए की मात्रा अधिक है? निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए की मात्रा अधिक है? तो सही जवाब है गाजर, बी ऑप्शन। विटामिन ए मुख्य रूप से गाजर में पाया जाता है। यह विटामिन नेत्र ज्योति के लिए आवश्यक पोषक तत्व है। पालक में मुख्यतः लौह तत्व पाया जाता है जो रक्त में हीमोग्लोबिन की सांद्रता में योगदान करता है, जिससे ऑक्सीजन का परिवहन सुगमता से होता है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 52, निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? तो सही जवाब है आम। आम में सभी फलों से अधिक विटामिन ए पाया जाता है, ठीक है, और इसके साथ साथ इसमें विटामिन सी और विटामिन ई भी पाया जाता है। 53 है, विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सही जवाब है गेहूं अंकुर का तेल, यानी सी ऑप्शन। मानव शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए जिन विटामिनों की जरूरत पड़ती है उनमें से सबसे महत्वपूर्ण विटामिनों में से एक विटामिन ई है, जो कि एंटीऑक्सीडेंट के रूप में मानव शरीर में कोशिकाओं को सामान्य रूप से कार्य करने में सहायता प्रदान करता है। विटामिन ई वसा में घुलनशील विटामिन है, जो कि गेहूं के अंकुर के तेल में सबसे अधिक पाया जाता है और इसका सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। विटामिन ई को बंध्यता रोधी कारक, ठीक है, बंध्यता रोधी कारक भी कहते हैं। 54 है, निम्नलिखित में किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? किसका निर्माण हमारे बॉडी में नहीं होता है? सही जवाब है विटामिन ए। विटामिन ए का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है। विटामिन ए यानी रेटिनॉल मानव शरीर के द्वारा संश्लेषित नहीं किए जा सकते। विटामिन के, विटामिन बी बारह और विटामिन डी संश्लेषित किए जा सकते हैं। 55 है, सामान्य दृष्टि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? सामान्य दृष्टि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? तो सही जवाब है रेटिनॉल यानी डी ऑप्शन। मानव शरीर में यकृत में विटामिन ए काफी मात्रा में संचित रहती है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, जिसकी कमी से शरीर में रतौंधी हो जाती है। यह विटामिन सामान्य दृष्टि के लिए आवश्यक होती है। इस विटामिन को संक्रमण रोधी विटामिन भी कहते हैं। इसके प्रमुख स्रोत दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल, गाजर इत्यादि है।
56 है, कथन ए कह रहा है कि यदि कोई व्यक्ति हरी सब्जियां खाना बंद कर दे तो उसे रतौंधी हो जाएगी। कारण आर, उसमें विटामिन ए की कमी हो जाएगी। इनमें से कौन सा कथन सही है? दोनों सही है, दोनों गलत है, एक सही है, एक गलत है, या एक नीचे वाला यानी आर सही है, ए गलत है, या ए गलत है, आर सही है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए गलत है लेकिन आर सही है। कैसे? यदि कोई व्यक्ति हरी सब्जियां खाना बंद कर दे तो उसमें विटामिन ए की कमी हो सकती है और विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो सकता है। प्रश्न में यह इंगित किया जा रहा कि हरी सब्जियां न खाने से रतौंधी हो जाएगी, भाषा से संबंधित त्रुटियां प्रतीत हो रही है, गलती प्रतीत हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा भाषा जो प्रयोग किया गया इसी की वजह से ए जो ए मतलब कथन है वो सही नहीं है। 57 है, जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वो कौन सा है? किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वो है विटामिन बी बारह। बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है। कोबाल्ट यानी जो बी बारह, इसमें कोबाल्ट होता है। कोबाल्ट एक खनिज लवण है जो विटामिन बी बारह यानी साइनोकोबालामिन का महत्वपूर्ण घटक है। विटामिन बी बारह वृद्धि के लिए यानी ग्रोथ के लिए आवश्यक होता है। इसकी कमी से नर्वस सिस्टम की जो आ, कह सकते हैं कार्यकी है, इसमें गड़बड़ी हो जाती है। विटामिन बी बारह के महत्वपूर्ण स्रोत मांस, मछली, यकृत, दूध, पनीर इत्यादि है। आंत के जीवाणु भी इसका संश्लेषण करते हैं, बैक्टीरिया भी। 58 है, विटामिन बी बारह में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद है? विटामिन बी बारह में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कोबाल्ट, ऑप्शन ए। 59 है, निम्नलिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है? निम्नलिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है? तो आपको मालूम है सही जवाब क्या होगा। कुछ लोग कमेंट भी करें। इसी तरह आप हमें प्रोत्साहित करते रहें, कमेंट करते रहें, हमारे साथ बने रहें, वीडियो को और चैनल को शेयर करते रहें, ठीक है। तो बी बारह इसका सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित विटामिनों में से जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है वह है आपका विटामिन बी बारह। प्रश्न संख्या 60 है, कथनों पर विचार करें। कथन ए, विटामिन बी बारह यकृत में लगभग तीन से पांच वर्षों तक संग्रहित रहता है। कारण आर, विटामिन बी बारह जल में विलय है। इनमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा गलत है, क्या दोनों सही हैं?
देखिए अगर बात करें तो बी ऑप्शन बिल्कुल से, ए और आर दोनों सही है, किंतु ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। यकृत कोशिकाओं में विटामिन ए, डी, ई, के और बी बारह का जो है संचय होता है, स्टोरेज होता है। विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। यह विटामिन यकृत में लगभग तीन से पांच वर्षों तक जो है स्टोर रहता है। विटामिन बी जो बी है यानी B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B बारह तथा विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है, यानी विटामिन बी और सी जल में घुलनशील है। जल में घुलनशील विटामिन शरीर के द्वारा उपयोग किए जाने के पश्चात बची हुई मात्रा मूत्र के माध्यम से विसर्जित कर दी जाती है। प्रश्न में दिया गया जो कारण है कथन का स्पष्टीकरण नहीं है। 61 है, साइनोकोबालामिन है। किस विटामिन को साइनोकोबालामिन कहते हैं? बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया, इसको याद रखिएगा। किस विटामिन को साइनोकोबालामिन कहते हैं? तो विटामिन बी बारह को साइनोकोबालामिन कहते हैं। बी बारह का रासायनिक नाम ही साइनोकोबालामिन है। इसके बाद 62 है, थायमिन है। इनमें से किस विटामिन को थायमिन कहते हैं? कौन सा विटामिन थायमिन, याद रखिए थायमिन के नाम से जाना जाता है। तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन बी वन को थायमिन कहते हैं। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम ही थायमिन है, ठीक है, जिसे फंक ने चावल के छीलन से पृथक किया था 1912 में, लेकिन विशुद्ध रूप से इसे विलियम्स ने 1934 में पृथक किया। इस विटामिन की कमी से शरीर में बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है। विटामिन बी टू और विटामिन बी सिक्स के रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन और पायरिडॉक्सिन है। आगे बढ़ते हैं 63। एक मनुष्य को बेरी बेरी, सूखा रोग और स्कर्वी रोग की बीमारी होगी तो वह नहीं ले रहा है। क्या नहीं ले रहा है? किसका उपभोग नहीं कर रहा है? एक मनुष्य या एक इंसान है जिसे बेरी बेरी का भी रोग, सूखा रोग भी और स्कर्वी नामक बीमारी भी हो गई है, यानी वह जिस विटामिन का उपभोग नहीं कर रहा है वह है vitamin B one, vitamin C और vitamin D. Vitamin B one, D और सी के कमी से बेरी बेरी, सूखा रोग और स्कर्वी नामक बीमारी हो जाती है। प्रश्न संख्या 64, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को, किसी ड्रीम को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है?
तो सही जवाब हो जाएगा vitamin B six, C option. एक अध्ययन से यह बात साबित हुआ कि विटामिन बी का जो नियमित सेवन देखे गए, बी बी सिक्स का नियमित सेवन करने से स्वप्न को याद रखने में ज्यादा मददगार साबित होता है। 65 है, निम्नलिखित में से किस युग में सही सुमेल नहीं है? किस युग में सही सुमेल नहीं है? तो देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ई। कैसे? सूर्य का प्रकाश एवं कॉड यकृत तेल विटामिन डी के समृद्ध स्रोत हैं। गेहूं अंकुर तेल विटामिन ई का प्रमुख स्रोत है, जबकि अल्फा अल्फा से विटामिन के प्रचुर मात्रा में मिलता है। संतरा विटामिन सी का प्रमुख स्रोत है और इसमें विटामिन बी वन भी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। तो अभिष्ट विकल्प ई हो जाएगा। 66 निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? तो सही जवाब हो जाएगा, बताइए, इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन बी टू का संबंध कॉड यकृत तेल से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। अगर बात करें तो कॉड यकृत तेल कॉड मछली के यकृत से व्युत्पन्न एक आहार पूरक है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड के अतिरिक्त विटामिन ए, विटामिन डी भी उपस्थित होता है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन नाम से भी जाना जाता है। यह भोजन से ऊर्जा मुक्त करने में सहायक होता है। इसके कमी से किलोसिस नामक रोग हो जाता है। अंडे, हरी सब्जियां, फलियां इत्यादि इसके प्रमुख स्रोत हैं। 67 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन ए का संबंध संतरा से दिया गया है, यानी ए, विटामिन ए है सबसे ज्यादा संतरा में पाया जाता है, यह सुमेलित नहीं है, याद रखिएगा। संतरा विटामिन सी का प्रचुर स्रोत है। रतौंधी जो होता है, नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है, मनुष्य में होने वाला एक प्रमुख रोग है और ये शरीर में विटामिन ए के कमी के कारण होता है, नाइट ब्लाइंडनेस। विटामिन ए का प्रमुख कार्य दृष्टि रंगाओं रोडाप्सिन संश्लेषण में भाग लेना होता है। इसका प्रमुख स्रोत हरी सब्जियां, गाजर, यकृत, मछली का तेल इत्यादि है। खट्टे फलों यानी नींबू, संतरा, आंवला आदि में विटामिन सी की प्रचुरता होती है। 68 है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान कीजिए। तो चलिए मिलान करते हैं। विटामिन के के कमी से या विटामिन के के कमी से कौन सा रोग होता है, लेकिन यहाँ पे दिया गया है कि आ, मतलब कि कौन किसका स्रोत है, आपको मिलान करना है। तो विटामिन के का जो स्रोत है अल्फा अल्फा है, अल्फा अल्फा। विटामिन डी का जो स्रोत है वो क्या है? विटामिन डी का स्रोत कॉड यकृत तेल है। विटामिन ई का जो स्रोत है वो कौन सा है? तो गेहूं भ्रूण तेल है। और विटामिन सी का जो स्रोत है वो है नींबू, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। विटामिन के की जो स्रोत है वो है अल्फा अल्फा, विटामिन डी का स्रोत कॉड यकृत तेल है, विटामिन ई का गेहूं भ्रूण तेल और विटामिन सी का जो प्रमुख स्रोत है वह है नींबू। 69 है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। एक तरफ रोग दूसरे तरफ कारण दिए गए, कौन सा रोग किस कारण होता है मिलान कीजिए। रतौंधी विटामिन ए के कमी से, रिकेटस विटामिन डी के कमी से, स्कर्वी विटामिन सी के कमी से, berry berry vitamin B one के कमी से, यानी सही जवाब है विटामिन सॉरी ऑप्शन सी। रतौंधी आंखों की एक बीमारी है, यह रोग विटामिन ए के कमी के कारण होता है। सूखा रोग या रिकेटस हड्डियों का रोग है जो प्राय बच्चों में होता है और यह रोग विटामिन डी के कमी से होता है। स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है और berry berry vitamin B one के कमी से उत्पन्न हीनताजन्य रोग है। सेवेंटी नंबर है, सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है। तो देखिए सूखा रोग जो होता है किसके कमी से होता है? सूखा रोग या रिकेटस विटामिन डी के कमी से होता है। विटामिन डी, सूखा का संबंध vitamin D, beri beri vitamin बताइए विटामिन बी और स्कर्वी विटामिन सी और निशांधता विटामिन ए, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का फोर। सूखा रोग या रिकेटस विटामिन डी के कमी से होता है। बेरी बेरी आहार में विटामिन बी वन के कमी से होता है। निशांधता या रतौंधी विटामिन ए की कमी से होने वाला आंखों का रोग है। स्कर्वी रोग विटामिन सी के कमी से होता है। इसके बाद 71 है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है। तो विटामिन सी के कमी से कौन सा रोग होता है बताइए, काफी महत्वपूर्ण है, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। विटामिन सी के कमी से स्कर्वी रोग और विटामिन जो ए है इससे रतौंधी, विटामिन बी से बेरी बेरी और फोलिक अम्ल रक्त अल्पता, यानी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। विटामिन सी के कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, फोलिक अम्ल रक्त अल्पता, विटामिन ए के कमी से रतौंधी, विटामिन बी वन के कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। 72 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है?
तो सही जवाब हो जाएगा विटामिन डी का जो संबंध दिया गया वर्णांधता से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। कलर ब्लाइंडनेस का जो कलर ब्लाइंडनेस है एक एक लिंग सहलग्न वंशागति रोग है, यह विटामिन डी के कमी से नहीं होता है। विटामिन डी के कमी से होने वाला जो रोग है सूखा रोग यानी रिकेटस तथा ऑस्टियोमैलेशिया है। विटामिन ए के कमी से रतौंधी नामक रोग होता है। विटामिन बी थ्री को नियासिन या विटामिन पीपी कहते हैं, इसके कमी से पेलाग्रा यानी चर्मग्राह रोग हो जाता है। फॉलिक एसिड के कमी से रक्त अल्पता रोग हो जाता है। 73 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। विटामिन एक तरफ विटामिन, दूसरी तरफ इसके हीनता से होने वाला रोग, यानी विटामिन सी के कमी से, विटामिन डी के कमी से, विटामिन ई के कमी से कौन सा रोग होता है, आप बताइए। तो देखिए अगर बात करें तो विटामिन सी के कमी से बताइए, C scurvy, D rickets, vitamin E इसका जो सही जवाब है विटामिन ए, इसमें जो दिया गया है मतलब कि जो सही सुमेलित है वह पहला और दूसरा। तीसरा जो दिया गया रात्रि अंधता यानी कलर ब्लाइंडनेस विटामिन ए के कमी से होता है, ना कि विटामिन ई के कमी से। स्कर्वी रोग विटामिन सी की अल्पता के कारण होता है। सूखा रोग या रिकेटस हड्डियों का रोग है जो बच्चों में विटामिन डी के कमी से होता है, और रात्रि अंधता रोग विटामिन ए के कमी से होता है। 74 राइबोफ्लेविन के कमी से निम्न में से कौन सा रोग होता है? राइबोफ्लेविन के कमी से इनमें से कौन सा रोग होता है? राइबोफ्लेविन के कमी से किलोसिस नामक रोग हो जाता है, याद रखिएगा। बेरी बेरी रोग विटामिन बी के कमी से होता है, जिसका रासायनिक नाम थायमिन है। अन्य सभी विकल्प सुमेलित हैं। राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है, जिसकी कमी से किलोसिस नामक रोग हो जाता है। 75 निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन एवं उसके कमी से होने वाला जो रोग है वो सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन और उसके कमी से होने वाला जो रोग है वो सुमेलित नहीं है, बताइए। तो सही जवाब है राइबोफ्लेविन का संबंध बेरी बेरी से दिया गया है, जो कि डी ऑप्शन है। आ, सही जवाब है, जो कि सही सुमेलित क्या है, सही सुमेलित नहीं है। 76 भी वही प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन ए का संबंध गठिया से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। विटामिन ए के कमी के कारण रतौंधी नामक आंखों की बीमारी होती है। विटामिन डी की कमी से सुख, सुखंडी यानी सूखा रोग या रिकेटस बीमारियां प्रायः बच्चों में होती हैं। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग यानी मसूड़ों से खून आना, और विटामिन बी वन के कमी से होने वाला जो रोग है वह है बेरी बेरी कुपोषण जन्य रोग।
आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 77, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना, एक तरफ विटामिन दूसरी तरफ हीनता रोग। किस विटामिन के कमी से कौन सा रोग होता है आपको बताना है। रेटिनॉल, रेटिनॉल का जो संबंध है नेत्र सूख कर लाल हो जाता है, यानी रेटिनॉल का संबंध ए का संबंध थर्ड से है। टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल का संबंध बंध्यता से है। और साइनोकोबालामिन जो है, साइनोकोबालामिन घातक रक्त अल्पता है। और पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन का संबंध मानसिक व्याधि से है, यानी जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। रेटिनॉल का संबंध नेत्र सूख कर लाल हो जाता है, टोकोफेरॉल में बंध्यता, साइनोकोबालामिन का संबंध घातक रक्त अल्पता और पायरिडॉक्सिन का संबंध मानसिक व्याधि से है। 78 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? 79 का और 78 का जो प्रश्न है वो बताइए सही जवाब कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। वह आपका टोकोफेरॉल का संबंध बेरी बेरी से दिया गया जो कि सही सुमेलित नहीं है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। रेटिनॉल यानी विटामिन ए की कमी से जीरोफैथल्मिया रोग होता है। साइनोकोबालामिन विटामिन बी बारह के कमी से रक्त अल्पता तथा विटामिन डी यानी कोलेकैल्सिफेरॉल डी थ्री या ऑर्गोकैल्सिफेरॉल डी टू के कमी से बच्चों में रिकेटस नामक रोग हो जाता है। Beri beri vitamin B one यानी थायमिन के कमी से होता है, न कि टोकोफेरॉल यानी विटामिन ई के कमी से। 79 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी बंध्यता रोध, बंध्यता रोधी, बंध्यता रोधी कारक, सी ऑप्शन सही जवाब है, याद रखिएगा। विटामिन ई को बंध्यता रोधी कारक कहते हैं। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। इसके कमी से बच्चों में रिकेटस तथा वयस्कों में ऑस्टियोमैलेशिया नामक बीमारी हो जाती है, ठीक है। और प्रश्न संख्या 80 है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित आ, मतलब कि युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? विटामिन के का संबंध बंध्यापन से दिया गया है जो कि सही सुमेलित नहीं है। विटामिन के का रासायनिक नाम याद रखिएगा नेप्थोक्विनोन है, नेप्थोक्विनोन है। इसे रुधिर स्राव रोधी पदार्थ भी कहते हैं। इसके स्रोत हरी पत्तियां, अंडा, यकृत, आंत के जीवाणु इत्यादि हैं। निस्वेरिलिटी यानी बंध्यापन का संबंध विटामिन ई की कमी से है। 81 है, अधोलिखित में कौन सा यौगिक एक विटामिन नहीं है? अधोलिखित में से कौन सा एक यौगिक एक विटामिन नहीं है? वो है आपका बताइए थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। Vitamin B two, B three, B six का रासायनिक नाम क्रमशः जो है राइबोफ्लेविन, नियासिन तथा पायरिडॉक्सिन है। देखिए थायरॉक्सिन एक हार्मोन है जो थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है।
82 केला जो एक फल के रूप में अत्यधिक मूल्यवान भोज्य पदार्थ माना जाता है, इसके प्रति 100 ग्राम में कितना किलो कैलोरी होती है? केला जो एक फल के रूप में अत्यधिक मूल्यवान भोज्य पदार्थ माना जाता है, इसके 100 ग्राम में प्रति 100 ग्राम में जो कैलोरी प्राप्त होती है वो होती है 116 किलो कैलोरी। ठीक है, डी ऑप्शन। केला कुल म्यूजेसी के अंतर्गत आता है। केला का जो कुल है म्यूजेसी के अंतर्गत है, जिसके फलों में प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है। इसके अलावा इसमें वसा, प्रोटीन्स, खनिज लवण, विटामिन्स पाए जाते हैं। केले से 89 किलो कैलोरी प्रति 100 ग्राम ऊर्जा प्राप्त होती है। विकल्प में निकृष्ट जो उत्तर होगा 116 किलो कैलोरी ऊर्जा की मात्रा, यानी डी सही जवाब है। 83 फलियाँ अत्यधिक पौष्टिक होती है क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में होती हैं। फलियाँ अत्यधिक पौष्टिक होती हैं। फलियाँ में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है, तो याद रखिएगा प्रोटीन, बी ऑप्शन। इसके बाद फली, अगर इसके बारे में बारे में बात करें तो फलियों में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। इनके पौधे लेगुमिनोसी कुल के अंतर्गत शामिल हैं। इनकी जड़ें या जड़ों की ग्रंथियों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु पाए जाते हैं, जैसे मटर, अरहर, मूंग, सोयाबीन, मूंग, मूंगफली, उड़द आदि। 84 है, प्रोटीन की अधिकतम मात्रा पाई जाती है। प्रोटीन की अधिकतम मात्रा पाई जाती है, याद रखिएगा प्रोटीन की अधिकतम मात्रा सोयाबीन में पाई जाती है। सोयाबीन प्रोटीन की सबसे ज्यादा मात्रा सोयाबीन में पाई जाती है। इसमें प्रोटीन की मात्रा लगभग 40% होती है। यह मुख्यतः दलहनी और तिलहनी फसल है। सोयाबीन से दूध तैयार किया जाता है जो गाय के दूध के समकक्ष होता है। मध्य प्रदेश सोयाबीन उत्पादक प्रमुख राज्य है। 85 सर्वाधिक प्रोटीन मात्रा होती है। प्रोटीन की मात्रा सबसे ज्यादा किसमें पाई जाती है? तो याद रखिएगा सोयाबीन में, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। 86 सबसे अधिक प्रोटीन किसमें पाई जाती है? वही प्रश्न वही जवाब, सोयाबीन के दानों में सबसे ज्यादा प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। 87 निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है? प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? याद रखिएगा मूंगफली, बी ऑप्शन। उपयुक्त विकल्पों में से प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत मूंगफली है। 100 ग्राम कच्ची मूंगफली में 1 लीटर दूध के बराबर प्रोटीन होता है। 88 प्रोटीन और वसा दोनों की प्रचुरता है। प्रोटीन और वसा दोनों की प्रचुरता किसमें होती है? तो सही जवाब है मूंगफली में, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। मूंगफली में प्रोटीन, वसा और शर्करा पाई जाती है। मूंगफली में प्रोटीन की मात्रा मांस के तुलना में 1.3 गुना, अंडों से 2.5 गुना, फलों से 8 गुना अधिक होती है। 100 ग्राम कच्ची मूंगफली में 1 लीटर दूध के बराबर प्रोटीन होता है। मूंगफली में प्रोटीन 25.3% और वसा 48.1% पाई जाती है।
89 निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा चावल, सी ऑप्शन। उपयुक्त विकल्पों में चावल कार्बोहाइड्रेट का मुख्य स्रोत है। 100 ग्राम पके हुए चावल में लगभग 25.5 ग्राम कार्बोहाइड्रेट की मात्रा पाई जाती है। वास्तव में चावल में 90% कैलोरी कार्बोहाइड्रेट से आती है। चावल साधारण खाद्य पदार्थों की तुलना में अधिक विटामिन, खनिज और फाइबर प्रदान करता है। 90 प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित एमिनो अम्ल टायरोसिन के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए, यह बुढ़ापे के लिए उत्तरदायी मुक्त मूलकों के विरुद्ध रक्षा कर सकता है, यह कथन सही नहीं है। टायरोसिन एक ऐसा अमीनो अम्ल है जिसका कार्य मस्तिष्क में एड्रेनालिन, नार एड्रेनालिन और डोपामाइन आदि न्यूरोट्रांसमीटर्स का निर्माण करना है। इसके कमी से होने वाले व्यक्ति स्वयं को दुखी और सुस्त महसूस करता है। टायरोसिन से शारीरिक सतर्कता और ऊर्जा को बढ़ाने में मदद मिलती है। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में प्रश्न संख्या 91 से स्टार्ट करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमें सपोर्ट करें, आपका सपोर्ट हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है। Thank you.